हेलो एवरिवन वेलकम टू अभी मन्यो आईएस जो भी स्टूडेंट्स प्रिपेर कर रहे हैं यू पीएसी के एक्जाम के लिए अभी पीडिया आप लोगों के लिए एक सुपर फाइब सीरीज लेकिया है जिसके अंडर ये सभी क्लासिज हो रहे हैं तो शूपर फाइब सीरीज में हम एक क्लास प्रोवाइड करें इस पर्टिकुलर इंपोर्टन्स टॉपिक के इंपोर्टन्स कोस्टेंश के एंद लिए स्टूडेंट्स ने चेक नहीं किया है वो चेक कर सकते हैं और इसका जो सीरीज है सीरीज को जोईन करने के लिए भी इस स्क्रिप्शन में लिंक अव लेबल है अगर उसको वहां से आप जोइन करते हो तो सभी लेक्ट्यस आपको भी पीडियाफ अव लेबल हो जाएंगे दूसरा जिन स्टूडेंट्स ने इवन कम्प्लीट कोर्स भी कर रख है जिनको स्लेबस भी प्रिपेर है इवन उनके लिए भी हेल्फुल है कि आपकी प्रैक्टिस होती रहेगे तो प्रैक्टिस किसी ने भी नहीं छोड़नी है कुछ स्टूडेंट्स ने स्लेबस कवर कर लिया तो वह बैठे एक साइड के हाँ आप हमें प्रैक्टिस नहीं करनी है बट क्वांट लोजिकल रीजनिंग तो ऐसे सब करते हो थोड़ी थोड़ी देर तो ठीक रहते हैं इनका स्लेबस लिवन कवर है उनको भी मैं यहीं सजेस्ट करते हूं कि बीटा प्रैक्टिस जरूर करनी है यस वान आर्थो डिवोट करना ही करना है आप लोगोंने सी सेट पे हाँ जी तो अब लास्ट क्लास में हमने सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे पहले 22 के अंदर भी आपका टाइमेंड वाक का कोशियर आए वाद है और देखो कितना इजी कोश्यन था अगर आपका कंसेप्ट के लिए रहे देन इसली आप कर सकते हो क्या कह रहे है ट्वेंटी फॉर मैं अगर मिलके काम कर रहे हैं तो वह काम को थर्टी देज में कम्प्लीट कर रहे ते इस इस दा टोटल वार अगर हमारे पास में क्या है ट्वेंटी फॉर मैं है तो काम को कितने दिनों में खतम करेंगे अगर अगर हम यहां पर देखें तो टोटल वरक अगर हम यहां पर फाइंड आउट करना चाहेंगे तो कैसे निकल के आएगा जब आपके आपके पास में मैं की एफिशेंसी और वो मैन की एफिशेंसी होगी, उसके साथ में आप मल्टिप्लाई करतो होगी, तो टोटल वर्क आजाएगा, ठीक है, अब अगर यहीं पर एक और स्टेटमेंट गीवन होती, आपके पास, तो उससे आप कंपेर करके निकाल पाते हैं, बट यहाँ पर अभी क conclusion, अब एक और important point आपको बताती सी question के अगर यहाँ पर, अपने question के अंदर end की बजाए आ जाता, और, 24 men and 12 women, लिखा होगा ना, तो इसकी जगे पर उता, 24 men or 12 women can complete the work in 30 days, in how many days, जो भी कागी को, जो भी condition आपके पास में, in that case, can you solve the question, yes, definitely, अगर यहाँ पर अपने पास में और होता, तो in that case, हम men or women की efficiency find out कर सकते हैं, ratio निकल जाती है आपके पास में, and you can solve the question, okay, yes, अब देखो, इसलिए कह रही हूँ कि पिटा, देखो, चो छोटे-छोटे point से वो आपके clear होने चाहिए, सिरफ इस छोटे से point की वज़े से, question, change हो जाएगा, अगर कोई doubt आता है, तो मुझे comment section में comment करके बता देगे, हाँ जी, next पर आते हैं, next question है, a man completes 7 by 8 of the job, 21 का question है बिटा, a man complete 7 by 8 of the job in 21 days, how many more days will it take him to finish the job, if quantum of the work is further increased by 50%, 50% work बढ़ा दिया है, अब बताओ उसको कितने दिन लगेंगे, तो यहाँ पर देखिए, 7 by 8 of the, of total work, कितने दिनों में खताम होगा है, 21 days में, that means कि total work को complete करने के लिए, कितने दिन की जरूरत पड़ेगी, 7 by 8, that means कि 24 days, total work कितने दिनों में खताम होगा, 24 days के अंदर, अब यहाँ पर 7 by 8 work complete होगा है, 21 days में, ठीक है, और यहाँ पर जो total work है, total work that means कि 1, हमेशा total is equal to 1 होता है, that means कि 1 by 8 of work है, remaining work कितने है, 7 by 8 complete होगे, 1 by 8 is pending न, जो pending work है, वो कितने दिनों में खताम होगा, 24 minus 1, 3 days, means 1 by 8 work कितने दिनों में खताम हो रहे है, 3 days के अंदर, अब यहाँ पर उसने किहाँ पर question में थोड़ा सा logic कि यहाँ पर क्या लगाया है, students को confuse करने के लिए, यहाँ पर उसने काया, if the quantum of work is further increased by 50%, means कि 50% work बढ़ गया है, 50% work यहाँ पर हमारे पास में बढ़ गया है, that means कि पहले total work कितना था हमारे पास में, 24, जो हमारे पास में जो total work था, वो अब कितना बढ़ गया है, हमारे पास में, हाँ जी, हमारा जो work है, वो कितना बढ़ गया है, 50% बढ़ गया है, 50% बढ़ गया है, अब हम देख रहे हैं कि जो 100% work है, उसमें कितना time लग रहा है, 24 days जो 50 days का work बढ़ गया है तो 50% work को कितना time लगेगा 12 days 12 days तो यह लगे 3 days यह लगे तो total कितने days हुए बिटा 12 plus 3 15 days तो answer will be 15 days हां जी call it out call it out इसके अंदर अगर थोड़ा confusion total work का तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हूं total work is 8 unit total work is 8 unit 7 units तो complete हो गई बच गई 1 unit 1 unit कितने time में complete हो रही है 3 days के अंदर ठीक है अब वो कहा है 50% work बढ़ा दिया that means कि 4 unit और बढ़ गई 4 unit और बढ़ गई तो 1 unit complete हो रही है 3 days में 4 units कितने जिनों में complete होगी 12 days के अंदर total 15 days लगेंगे now it's up to you कि हाँ हमारी सोच कैसे जाती है so logically आपको strong होना पड़ेगा next question यहाँ पर देखी हाँ जी this question was asked in Sisa 2020 2020 का question है if person can complete 20% of work in 8 days and another person why can complete 25% of work 6 days if they work together in how many days will 40% of the work be completed 40% work so complete होगा तो अब देखो यहाँ पर 20% work जो है वो 8 days में हो रहे that means कि 100% work कितना हो जाएगा 14 days में okay इसी तरह से अगर हम गात करें यहाँ पर 24% यह किस के लिए है हमारे पास में X के लिए ठीक है दूसरा जो person है Y Y के लिए क्या कर रहे 25% of work कितने दिनों में कर रहे 6 days में हाँ जी 100% 4 times 24 days के अंदर this is for Y अब हमें क्या पता चल गया है यहाँ से X can complete the work in 40 days Y can complete the work in 24 days total work is equal to 120 units X के efficiency हो गई 3 और Y के efficiency कितने हो गई आपके पास में 5 now what is the question if they work together in how many days 40% of work will be completed 40% work कितने दिनों में खताम होगा तो यहाँ पे देखो अगर हम देखें यहाँ पे तो A के efficiency कितने है 3 sorry X के efficiency कितने है 3 Y के efficiency है 5 that means कि एक दिन में कितना काम कर रहे हो 8 units work कर रहे 8 units work कर रहे हाँ तो यहाँ पे हमें कितना काम कम्प्लीट करवान है total 40% 40% of work कितना होगा आपके पास में हाँ जी 40% that means कि 2 by 5 of 120 48 units okay time कितना लगेगा X और Y को 48 by 8 that means 6 days answer will be 6 days और अगर आपको logically strong गो तो देखो इसको directly कर सकते यह वाले points ना आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं directly देखो 20% is equal to 1 by 5 1 is equal to 5 into 8 ठीक है 25% is equal to 1 by 4 1 by 4 वा कर रहे 6 days में 1 24 days clear कोई माइनर सा डाउट I hope सभी को क्लिया रहे ना चलो next देखते हैं अब यह वाले जो टाइप है इसको वैसे मैं simplification के अंदर consider करती हूँ because this is a logical question logical question but है एक तरह से जो concept यहां पर use होता है और जो UPSC अंदर भी यह वाली टाइप आ जाती है 2017 के अंदर भी same type पुछी गई थी उसके बाद 2020 के अंदर भी same type exam के अंदर आई भी थी ठीक है क्या है पहले question को रिड कर क्याता है यह frog tries to come out a dried well 4.5 meter deep with slippery walls every time the frog jumps 30 centimeter slides down 15 centimeter what is the number of jumps required for the frog to come out the well वेल के अंदर से इसको भार निकलने में कितनी jumps के जरूरत पड़ेगी अब देखो अगर हम देखे this is the well और यह क्या कह रहा है जो well है वो कितना है 4.5 meter that means कि 450 centimeter का well है अब frog क्या कर रहा है जब जम्प लगा रहा है तो 30 centimeter जा रहा है और उसके बाद में 15 पापिस बैक आ रहा है that means कि सिरफ 15 centimeter ही अप जा पाता है in one jump now what comes in our mind कि भाई अगर वो एक jump के अंदर 15 centimeter तक ही जा पाता है उस case के अंदर हमें यहाँ पर कितना time लगना चाहिए कितनी जम्प की जरूरत पढ़नी चाहिए 450 centimeter का well है जिससे भार निकलने तो maximum students इसका answer करके आते 450 centimeter का well है एक jump में 15 that means कि 30 jumps की requirement होगे और वो हो जाता आपका wrong तो जो इस तरह का question उसमें एक point का आपने धिहान रखना है देखो पीटा जब वो यहाँ पर पहुंच गया ठीक है अब जब उसने jump लगाई कितनी 30 centimeter की jump लगाएगा तो सिधा भारी नहीं आजाएगा वो बापिस क्यों slip करेगा वापिस slip थोड़ी ना करेगा वो जैसे उसने 30 centimeter की jump लगाई he will out from the well जो जो slip करके वापिस 15 centimeter आ रहा है वो थोड़ी ना हम consider करेंगे ओके तो यहाँ पर ध्यान रखो कि जब वो 30 centimeter तक है पहले उसको check को यहाँ तक जब वो पहुंचता है 420 centimeter तक तब तो वो 15 की average से जा रहा है 30 गया 15 वापिस आ गया फिर 30 अप गया 15 वापिस आ गया that means what कि यहाँ पर हाँ जी उसको कितनी jumps की requirement है यहाँ तक पहुंचने के लिए 420 और एक jump में कितना आप जा रहा है ठीक है तो यह हो गया आपके पास में 28 jumps 12, 120 this is 8 अब 28 8 jumps के अंदर वो यहाँ पर आ गया थोड़ा सा उपर जा के slip करके यहाँ पर वापिस आ गया ठीक है अब उसने सीधी 30 cm की jump लगाई और वो बहर आ गया that means कि जो 29 जब जब लगाएगा तो वो क्या हो गया? out of the so answer कितना आ जाएगा आपके पास 29 will be the correct answer 17 में आया था इस टाइप को कोश्चन फिर 20 में आया है ठीक है 223 में भी हम यह वाली टाइप एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोश्चन हो जाते हैं फ्रोग हो गया कुछ और condition same type of condition मिल सकते हैं तो इन पे अच्छे स्प्रेक्टिस कर लेने हैं चलो नेक्स देखे 2019 में कोश्चन नहीं था 18 में आया हो था बिटा 18 में क्या है ए लिफ्ट हैस कैपसिटी ओफ 18 अडल्ट और 30 चेल्डरन अब देखो यहाँ पे और है और है दाट मेंस कि आपके पास और है अब लिफ्ट हम आचे leg 12 अडल्ट में तो ही कितने और चाइडा सकते हैं तो यहाँ पे इस statement से मुझे क्या मिला कि भी जो 18 अडल्ट है यूपल टो 13 चेल्डरन that means what कि यहाँ पे आपके पास में जो adult है 1 adult is equal to 30 by 18 children clear तो यहाँ पे हमारे पास में अगर हम देखे 6, 3, 8, 6, 5 that means कि 5 by 3 children के equal हो गया इसमें किसी को कोई भी minor सा doubt now what is the question how many children can board in the lift अब कितने children जा सकते हैं lift के अंदर हमें पते हैं कितने sorry 30 children और साथ में उसमें क्या काया कि कितने children चाहिए 12 adults के साथ में plus 12 adults अब हमें पता है कि वीज़ टोटल adults कितने जा सकते हैं 18 adults जा सकते हैं 18 adults तो 6 तो यह है 12 तो यहाँ पे है that means कि 6 adults होर जा सकते हैं that means कि कितने children ओने चाहिए 6 adults के इकवार ओके and 1 adult is equal to 1 adult is equal to 5 by 3 children ओके और तो 6 adults किसके इकवार हो जाएंगे बीटा 5 by 3 हैं तो 6 is equal to 10 children तो आंसर वी 10 children अब इतना कुछ ना आपको समझाने के लिए लिखना पड़ रहा है अब देखो यहाँ पे इसको directly नहीं कर सकते हैं थोड़ा सा logical ही सोच तो नहीं क्या कहा है 18 adults है 30 children है अब उसके बाद में कहा है 12 के साथ में कितने और जा सकते हैं 18 6 is equal to into 6 that means कितना हो गया सिधा सिधा हां जी 10 आजाएगा clear there is any need to write down no so बार बार repeatedly कैती हूँ मैं सभी को बिटा logically questions को देखने की कोशिश करने क्योंकि एक्जाम में कुछ भी आ सकता है as it is question नहीं मिलेगा done so I hope जो आज हमने कुछ questions discuss करें सभी को clear है सभी को clear है अगर आपको लगता है कि हाँ this series is helpful in that case you will like the video share with your friends and the third point subscribe the channel okay सभी ने subscribe करना जेनल को अब बात करते हैं कि हाँ practice के लिए questions की मुझे जरूरत है तो मैं कैसे find out करूं ठीक है अगर मुझे concepts clear करने हैं तो मैं कैसे find out करूं good students के mind में ये भी होता है कि practice तो हम book से भी कर लेंगे बात को जो concept है वो कहां से सिखें जो logic है वो कहां से find out करें easy way से तो उस case के अंदर बेटा हम ना micro verses प्रोवाइड कर रहे हैं अभी पेडिया की तरफ से ठीक है ये जो link है इस particular link को मैंने description में आपको provide किया है description से आप link को ले लेंगे अब यहां पर देखो सभी के सभी micro courses available है maths, logical reasoning as well as English अब जैसे for example हम कहते हैं कि maths पर जाना है तो यहां पर जब आप maths पर जाते हो तो यहां पर हम देख रहे है yes जैसे सबसे पहले आरा है number system 21.88% that means कि जो paper है paper के अंदर 21.88% जो math का section है उसका 21.88% किस में साते है number system तो यही से हमें क्या पता चल गया this is very important topic और हमें इसको number system तो में बार बार कहते हैं सभी को भी सबने करना number system tips पे कर लीजे पानी की तरह okay then LCM, HCF 2.34% okay यह सारे यहां पे mention है ratio and proportion, percentage, simplification is again very important profit and loss, problem on ages partnerships अब देखो जैसे हाँ पार्टनेश्टिप पार्टनेश्टिप से कोई question नहीं आया पिछल 10 सालों में तो यहां पे हम देख रहे कि क्या है कोई percentage mention नहीं you can skip this part मैंनी कहते है कि करो सारा करो थोड़ी सी smartness देखो कि हाँ जिन से जिन टोपिक से आ रहे है उनको करो आप यह आगे हमारे पास time and work time and work से question आ रहे है 3.52% that means कि इसमें से question मिल रहा है that means कि हमें इसको करना चाहिए अब time and work के अंदर भी अगेन आप यहां पे देख सकते हो yes you have 3 class pictures 2 web notes and 351 multiple choice questions अब बात आते कि हमें क्या चाहिए यहां से आप 3 minutes का trial ले सकते हो ठीक है जो new user है वो sign up कर लेंगे अपनी details fill करेंग और उसके बाद में आपका यह dashboard पर आपको मिल जाएगा ठीक है जो already जिन्होंने एक बार sign up कर रख है जिनका ID बना हुआ है तो वो क्या करेंगे login कर लेंगे अपने ID passwords okay अब यहां पे देखो yes 3 video lectures है 2 web notes and multiple choice questions अब को students के mind में यह भी आ रहा होगा कि हाँ मैं यहां से 159 का है ठीक है यहां पे मैडम तो बेचने के लिए आगे देखो बेटा ऐसा कुछ नहीं है this is only for your help कि हाँ आपको अगर complete नहीं चाहिए तो complete मत लो अब यहां पे देखो 159 आपको तो multiple choice question नहीं चाहिए रिमूव कर दो यहां से देखो प्राइस भी चेंज हो गया उसका वैबनोट नहीं चाहिए रिमूव कर दो हो गया रिमूव this is only for 64 और हर एक lecture के साथ मैं आप देखो एक test भी attached है ठीक है उस class की PDF भी attached है तो इसलिए आप सिरफ video lectures भी ले सकते अगर आप कहते हैं कि नहीं मुझे तो multiple choice questions भी चाहिए प्रैक्टिस के लिए तो यह आपको test की form में मिल जाएं इसको add कर लो okay you can customize it तो जो भी students अवेल करना चाहते हैं यहां से कर सकते हैं description में link available और यहां से आप यह भी चेक कर सकते हैं कौन-कौन से topics important हैं उसके according अपनी preparation कर सकते हैं so I hope it was a good session for you कि आप लोगों को कुछ प्रपर तरिक्के से आप अपनी study कर सको एक strategy बना सको कि कैसे मैंने prepare करना cset के लिए तो वहां पर भी helpful रहेगा तो अगर फिर भी कोई minor सा कोई doubt आता आपको तो उस case के अंदर आप मुझे contact कर सकते हो जो नीचे comment section है comment section में अपना contact number लिखिए I will call you okay so thank you so much मिलते हैं next class के अंदर best of luck बने रहे अभीपेडिया के साथ अभीपेडिया is our online portal that is not different from abhimanyu abhimanyu is offline portal and abhimanyu is online portal so don't get confused both are same so abhimanyu.com website explore जरूर करेंगे सथी कर आपढर भादो पाहिए Live